Hello everyone, welcome to our channel Education Hotspot. So this is the next video in the paid classes of IGNOU MA Sociology where we are going to discuss a topic of MSOE 1. यहाँ पे हम जिस पर्टिकुलर टॉपिक की बात करने वाले हैं वो है education and nation building in India, शिक्षा व राष्ट्रीय निर्माण, भारत में शिक्षा व राष्ट्रीय निर्माण। अब देखो अगेन वेरी सिंपल थिंग, कुछ बेसिक पॉइंट अभी आप अपने माइंड में बोल सकते हैं, बाकी आंसर पूरा पढ़ेंगे हम लोग, क्योंकि कंटेंट वही है कि जितना बोल रहे हैं कंटेंट तो हमें 20 मार्क्स के अकॉर्डिंग लिखना होता है, बट हमें पता है अगर पर्सन एजुकेटेड होगा, अवेयर होगा, तो वो पर्सन कंट्री के लिए एक एसेट्स है, है, कंट्री के लिए एक संपत्ति के रूप में काम आ सकता है, कंट्री पे बोझ नहीं है, क्योंकि वो पढ़े पढ़ा लिखा होगा तो वो कंट्री एक अच्छा सिटीजन बन सकता है कंट्री के लिए। अब how he can become a good citizen, पढ़ा लिखा होगा तो ऑब्वियस बात है अच्छी जॉब ले पाएगा, जॉब ले पाएगा तो जीडीपी में कंट्रीब्यूट कर पाएगा, जीडीपी में वो पर्सन कंट्रीब्यूट कर पाएगा तो व्हाट विल हैपन, आपका जीडीपी में जो कंट्रीब्यूशन रहेगा उससे कंट्री की ग्रोथ होगी। जब जीडीपी में कंट्रीब्यूट कर रहे हो तो कंट्री के लिए ग्रोथ है। प्लस एजुकेश एजुकेटेड सिटीजन जो है उसको अपने पॉलिटिकल लीगल जितने भी उसके राइट होते हैं, जितने भी उसके राइट हैं वो उसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन रखता होगा कि राजनीतिक क्या राइट है, सामाजिक क्या राइट है, इकोनॉमिक क्या राइट है, वो सब राइट के बारे में उसे पता होगा। प्लस वो पर्सन गलत एक्टिविटी परफॉर्म नहीं करेगा, एक अच्छा सिटीजन बनेगा। पॉलिटिकल मतलब वोटिंग वगैरह सिस्टम, इस तरीके मतलब कि वोट में पार्टिसिपेट करेगा, एक अच्छे नागरिक की तरह बिहेव करेगा, कंट्री के डेवलपमेंट वेलफेयर की बात सोच के चलेगा। तो ये क्या रहता है, ये आपका ये सिटीज़न अच्छा होगा तो फिर क्या रहेगा कि वो Nation Building में रोल प्ले करेगा, क्योंकि एजुकेशन जो है वो बच्चे को स्कूल में मिलती है और स्कूल जो है वो भी सोशलाइजेशन में, बच्चे के समाजीकरण में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। आफ्टर फैमिली के इंटरेक्शन के बाद बच्चा डायरेक्टली स्कूल जाता है, तो स्कूल और टीचर्स का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल हो जाता है बच्चे की अपब्रिंगिंग में, बच्चे की ग्रोथ में, बच्चे के सोशलाइजेशन प्रोसेस में, समाजीकरण की प्रक्रिया में। तो ये सब चीज़ें इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। हिंदी में भी कंटेंट अवेलेबल है, अभी एक बार हम लोग देख लेते हैं कि यहाँ क्या क्या मेंशन है। आ, तो पोस्ट कॉलोनियल सोसाइटी जैसे कि इंडिया, मतलब आफ्टर जब ब्रिटिशर यहाँ से चले गए, nation identity and nationhood are constructed around colonial history. अब ये सब तो भैया कॉलोनियल हिस्ट्री के बेसिस पे ही चीज़ें चल रही थी। कॉलोनियल मतलब जब ब्रिटिशर यहाँ थे और उनके बाद वाले टाइम पे काफ़ी सारे इंस्टीट्यूशंस थे जो कि ट्रांसफॉर्म कर रहे थे। मतलब अब सिटीजनशिप की बात चल रही है, कैसे क्या सिटीजनशिप ले, क्या प्रोसेस रहेगा। फ्रीडम स्ट्रगल के टाइम पे citizenship building exercise became necessary for attaining freedom, कि भाई आप पहचानो ना, आप अपनी कंट्री की वर्थ पहचानो, आप यहाँ के सिटीजन हो ये पहचानो। तो जो सिटीजन मतलब ये निर्माण की बात चल रही थी, नागरिक निर्माण की, सो दैट आप फ्रीडम क्लेम कर पाओ, ठीक है, यही चीज़ यहाँ पे मेंशन है। भारत जैसे जो राज्य था वहाँ पे आपका औपनिवेशिक और औपनिवेशिक काल के बाद वाला जो टाइम है उसी के आसपास से ये सारी चीज़ें समझ में आती हैं। औपनिवेशिक के साथ साथ उसके बाद वाले समय में भी मूल निवासियों को नागरिकों में बदलने के लिए, जो निवासी थे अब नागरिक में बदलने की बात चल रही है कि यहाँ पे आ, बात चल रही है कि अब नागरिकता कैसे ली जाए, सिटीजनशिप बिल्डिंग की बात चल रही है। एजुकेशन का क्या रोल है? एजुकेशन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है अलग अलग सेक्शन को लेजिटिमाइज करने में, लीगल दर्जा देने में। एजुकेशन मैंने अभी बताया था सेकेंडरी सोशलाइजेशन का काम करती है, ठीक है। प्राथमिक जो है सोशलाइजेशन, प्राइमरी सोशलाइजेशन का काम तो आपका घर से हो रहा है, फैमिली से हो रहा है, ठीक है। तो एजुकेशन क्या क्या करती है? कैरेक्टर बिल्डिंग, एक इंसान का कैरेक्टर बिल्डअप, ऑल दो आज की डेट में उतना ज़्यादा, लेकिन छोटे पे देखो मॉरल स्टोरी बताई जाती है, क्या गलत है क्या सही है ये बताया जाता है, ईटिंग हैबिट्स बताई जा रही हैं, स्टोरीज़ के थ्रू मॉरलिटी सिखाई जा रही है, ये सब चीज़ की जाती हैं। तो कैरेक्टर बिल्डिंग पे बात की जाती है, सिटीजनशिप ट्रेनिंग पे, वैल्यू एजुकेशन दी जाती है, पेट्रियाटिज्म देशभक्ति के बारे में बच्चों को इनकलकेट किया जाता है। ये सब चीज़ें शिक्षा जो है ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है। अब this task help the state, अब ये स्टेट यानी ये गवर्नमेंट की हेल्प कर रहा है कि Nation Building करने में एक तरीके से, क्योंकि एक पर्सन अगर अच्छा सिटीजन है तो वो अपनी कंट्री, उसकी नेशनैलिटी को समझ रहा है और उस कंट्री के टुवर्ड्स जो भी उसके रोल बनते हैं, जो भी उसके कर्तव्य बनते हैं, उसका वो पालन करके चलेगा। तो वो किसी सरकार ने नहीं सिखाया, वो आपने स्कूल से सीखी चीज़ें, या तो फिर आप अपने घर से सीखोगे या फिर आपने उसको स्कूल से सीखा। तो एक वहाँ पे वो पढ़ाई लिखाई ने, एजुकेशन ने एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। अब यहाँ पे what Apple say he suggested that role of history is extremely important in developing ideological control. यहाँ पे देखो बच्चों को हिस्ट्री बताना भी इक्वली इंपॉर्टेंट है। वो ये कहते हैं कि आप कहाँ से कहाँ पहुँचे हो तब जाके आपके पास आज की डेट में जो है आप उसकी वैल्यू समझ पाओगे। हमारे पास आप अभी क्लेम करते हो और अमेरिका ये this and that, तो अपनी पास्ट की सिचुएशन भी तो देखो, आपकी कंट्री पास्ट में यहाँ तक आई है, वहाँ से आप अपना डेवलपमेंट देखो। ये नहीं कि वो ये वहाँ ये वहाँ वो हो रहा है और आप उससे कंपेयर कर रहे हो, नहीं, वहाँ देखो कितने सालों पहले ही इंडस्ट्रियलाइजेशन आ गया था, तो उसके हिसाब से आप आपकी कंट्री में जब चीज़ें आई तब से लेके अब तक आप ऑब्जर्व करो चीज़ों को। तो जो इतिहास है वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है Nation Building में। पॉलिटिकल लीडर जो है और जो एलीट पीपल है वो एजुकेशन को एक इंपॉर्टेंट क्या मानते हैं, नेशनल आइडेंटिटी का स्ट्रॉन्ग सोर्स मान, मानते हैं कि उसके थ्रू यंग में ये नेशनल आइडेंटिटी वाली चीज़ हम बिल्डअप कर सकते हैं। प्लस एजुकेशन जो है वो काफ़ी सिग्निफिकेंस रोल प्ले करती है नेशन आइडेंटिटी में, सिटीजनशिप में। इसका रोल जो है वो अगेन पोस्ट कॉलोनियल पीरियड में भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहा अच्छे नागरिक बनाने में। प्लस आपकी जो एजुकेशन पॉलिसी है, इनका जो सिलेबस है, करिकुलम है, टेक्स्ट बुक है, पेडागॉग पेडागॉगी कंस्ट्रक्शन है, ये सब जो है ये पेट्रियाटिज्म सिखा रहा है, एक अच्छा सिटीज़न बना रहा है। यही सब यहाँ हिंदी में भी मेंशन है, जस्ट रीड, कोई डाउट आए तो आप पूछ सकते हैं।
आगे बोला गया स्कूल एक प्राइमरी एजुकेशन है, प्राइमरी इंस्टीट्यूशन है through which values and norms are constituted. अच्छा देखो यहाँ तो यही सब बातें लिखी हुई हैं। एजुकेशन क्रिटिकल रोल प्ले करती है स्टूडेंट की, वो uh, अपनी लाइफ में इनकॉर्पोरेट हो सके। अब आप क्या करना, जो चीज़ मैंने यहाँ मेंशन नहीं की अभी समझाते हुए मुझे थोड़ा सा ये चीज़ लग रही है कि आप ये चीज़ कर सकते हो कि आप ये सब बेसिक लिखने के बाद ना इसमें पॉइंटर्स बना लेना कि what does, how does education help in nation building. पहला पॉइंट जिसको आप डिटेल में लिखोगे कि ये कैरेक्टर बिल्ड करता है, ठीक है, ये आपका कैरेक्टर का निर्माण कर रहा है। दूसरा, देशभक्ति की भावना, पेट्रियोटिज्म की भावना यहाँ पे आप पे इनकलकेट करता है। प्लस सिटीजन को अवेयर करता है about the rights and duties. Please make the point like this, और इनको दो दो लाइनों में अगर आप एक्सप्लेन कर दोगे तो भी थोड़ा सा क्लियरिटी रहेगी। ये चीज़ मैंने यहाँ तो ऐड नहीं किया, बट समझाते हुए मुझे लग रहा है कि इस आंसर में इस तरीके से भी हम चीज़ों को यूज़ कर सकते हैं। तो अभी थोड़ा माइंड में रख लेना, कैरेक्टर बिल्डिंग हो गया, मोरालिटी हो गया, पेट्रियोटिज्म हो गया, आपको आपके जो राइट्स है, जो हक है और आपके जो कर्तव्य बनते हैं एक सिटीजन के, वो भी पता होते हैं। प्लस राइट्स में आप सब लिख दोगे, पॉलिटिकल, लीगल, सब तरीके के राइट पता चलते हैं। प्लस आप बता सकते हो कि एक सिटीज़न जो है वो अपने पास से अवेयर होता है, तो वो डेवलपमेंट की, डेवलपमेंट सेंट्रिक सोच रख सकता है एज अ होल, मतलब इंडिविजुअली भी और एज अ होल भी, क्योंकि अगर वो एक अच्छा सिटीज़न बन रहा है, एक अच्छा नेशन आइडेंटिटी डेवलप हो रही है, तो ये पॉइंट रहता है। Plus education help in setting the national identity, कि हम इंडियन है, ये आइडेंटिटी सेट करने में हमारी हेल्प कर रही है। तो you can make the point like this, जिससे आप चीज़ों को कवर कर सकते हो। ओके, सो आई होप ये पॉइंट समझ में आया होगा कि यहाँ पे हम क्या डिलीवर करना चाह रहे हैं। अगर क्वेश्चन डायरेक्टली आता है कि how does education help in nation building, and that is very important and common kind of question that can be asked. बहुत इंपॉर्टेंट और कॉमन सा क्वेश्चन है जो पूछा जा सकता है। So please keep that in mind, keep the content in mind. Possibility है, देखो दस क्वेश्चन आने हैं यार, तो चांसेस है जो पढ़ रहे हैं उनमें से चीज़ें आ जाएं, ठीक है। आ, तो जितना हो सकता है, जितना करके जा रहे हो उतना अच्छे से करके जाओ। पूरी बुक तो नहीं पढ़ रहे हैं, पॉसिबल भी नहीं है देखो फिर कर पाना लास्ट टाइम है अब तो। इवन पूरी बुक के लिए तो आपको ऑन एन एवरेज अगर आप रेगुलरली डेली के डेली दो तीन घंटे निकाल पा रहे हो, तब आप अपने चार सब्जेक्ट एक ईयर के कम से कम तीन महीने चार महीने पहले तो पढ़ना स्टार्ट करो, तब आप वर्ड बाय वर्ड पढ़ के पूरी बुक कंप्लीट कर सकते हो। लेकिन भाई उतना टाइम नहीं होता है सबके पास, उतना नहीं हम डिवोट कर सकते हैं यहाँ पे। That's why we are here की कवरिंग की इंपॉर्टेंट टॉपिक करके हम अपना काम चला लें, ठीक है। बट इतने सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक भी कर लोगे तो एक तरीके से आधी बुक तो कवर हो ही रही है, आधे कंसेप्ट तो कवर हो ही रहे हैं हमारे। तो don't worry about that, don't take tension. अगर इतना भी सब पढ़ के जाओगे, प्लेलिस्ट पूरी यूट्यूब वाली भी और ये वाली भी, तो भी चीज़ें हमारी फेवर में रह सकती हैं, काफ़ी हद तक फेवर में रह सकती हैं। Okay, so if you have any doubt then you can ask me. That's all for this video. Thank you for watching.